नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily current affairs में। दोस्तों आज की वीडियो है 10 फरवरी 2024 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर के बारे में। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की वीडियो का क्वेश्चन नंबर 1 है, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी जो IEA है, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है, इसकी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता में शीर्ष देश कौन सा है? तो जो दुनिया में नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता में शीर्ष देश है तो वह है चाइना। तो चीन है, बी ऑप्शन इसका सही जवाब है। डिटेल जान लेते हैं। तो नवीकरणीय जो ऊर्जा होती है ये एक ऐसी ऊर्जा जो प्राकृतिक स्रोतों पर निर्भर करती है और ये कभी भी समाप्त नहीं हो सकती और इसे लगातार नवीनीकृत किया जाता है। तो इसमें चीन शीर्ष स्थान पर है। जो नवीकरणीय ऊर्जा है इसमें वायु ऊर्जा शामिल है, सौर ऊर्जा, हाइड्रो पावर, बायोमास और जियोथर्मल। तो ये ऊर्जाएं इसमें शामिल है नवीकरणीय ऊर्जा में। जो अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी है IEA, इसकी स्थापना 1973-74 के जो तेल संकट का सामना करने हेतु तेल आपूर्ति सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए 1974 में इसकी स्थापना की गई थी। और वर्तमान में IEA के फोकस के चार मुख्य क्षेत्र हैं। कौन कौन से चार मुख्य क्षेत्र है? तो विश्व में ऊर्जा सुरक्षा है, दूसरा है आर्थिक विकास, तीसरा है पर्यावरण जागरूकता और चौथा है सहभागिता। तो ये चार क्षेत्र इसके मुख्य रूप से फोकस है वर्तमान में। क्वेश्चन नंबर 2 है, भारत के साथ सैफ वीमेन्स अंडर 19 चैंपियनशिप का संयुक्त विजेता किसे घोषित किया गया है? जो सैफ वीमेन्स अंडर 19 चैंपियनशिप है तो इसमें संयुक्त विजेता भारत और बांग्लादेश, तो दोनों देशों को संयुक्त रूप से विजेता घोषित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 3 है, हाल ही में RBI ने रेपो रेट कितनी निर्धारित की है? तो RBI ने रेपो रेट वर्तमान में हाल ही में जो निर्धारित की है 6.5%, तो बिल्कुल अनचेंज की है। पिछली बार भी 6.5% था और पिछले 2-3 बार से 6.5% ही RBI ने रेपो रेट निर्धारित कर रखा है। जो रेपो रेट है ये मौद्रिक नीति समिति तय करती है। जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है MPC, तो ये रेपो रेट तय करती है। RBI की जो मौद्रिक नीति समिति है ये भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 के तहत स्थापित एक संविधिक निकाय है और ये आर्थिक विकास के लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए मुद्रा स्थिरता को बनाए रखने हेतु कार्य करती है। जो मौद्रिक नीति है इसके प्रमुख जो उद्देश्य हैं तो चार हैं। कौन कौन से? व्यापार चक्र को स्थिर करने के लिए उचित मूल्य स्थिरता प्रदान करना, तीव्र आर्थिक विकास प्रदान करना और विनिमय दर स्थिरता। तो ये चार उद्देश्य है मौद्रिक नीति के। आरबीआई की जो मौद्रिक नीति समिति है इसमें 6 सदस्य शामिल होते हैं, जिसमें से 3 आरबीआई से होते हैं और 3 केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है, हाल ही में केंद्र सरकार ने मोबाइल स्वास्थ्य पहल किलकारी और मोबाइल अकादमी कहाँ प्रारंभ की? तो जो मोबाइल किलकारी और जो मोबाइल स्वास्थ्य पहल किलकारी और मोबाइल अकादमी है तो इसे गुजरात और महाराष्ट्र में प्रारंभ किया गया है। तो ए और बी दोनों ऑप्शन, तो डी ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। तो हाल ही में भारत सरकार ने सार्वजनिक स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे को मजबूत करने के लिए महाराष्ट्र और गुजरात में एक मोबाइल स्वास्थ्य सेवा जिसका नाम है किलकारी और मोबाइल अकादमी शुरू की है। जो मोबाइल अकादमी है ये आशाओं के ज्ञान को विस्तारित और ताज़ा करने और उनके मोबाइल फोन के माध्यम से उनके संचार कौशल में सुधार करने के लिए एक निःशुल्क ऑडियो प्रशिक्षण पाठ्यक्रम है जो आशाएं होती है उनके लिए ही है। और ये वर्तमान में 17 राज्य केंद्र शासित प्रदेशों में लागू है। जो किलकारी है ये एक इंटरैक्टिव वॉइस रिस्पॉन्स IVR आधारित मोबाइल स्वास्थ्य सेवा है। जो सेवा ये गर्भावस्था की दूसरे तिमाही से लेकर बच्चे के 1 वर्ष का होने तक सीधे परिवारों के मोबाइल फोन पर गर्भावस्था, प्रसव और बच्चे की देखभाल के बारे में मुफ्त साप्ताहिक समय उपयुक्त 72 ऑडियो संदेश भेजता है। ये जो ऑडियो संदेश है ये डॉक्टर अनीता नामक एक काल्पनिक डॉक्टर कैरेक्टर की आवाज़ के रूप में है। जो किलकारी कार्यक्रम है ये मूल रूप से 2013 में बिहार में डिजाइन और लॉन्च किया गया था और 2014 में भारत सरकार द्वारा अपनाया गया और राष्ट्रीय स्तर पर इसे बढ़ाया गया और 2013 में इसे लॉन्च किया गया था बिहार में। क्वेश्चन नंबर 5 है, सातवां जो हिंद महासागर सम्मेलन है इसका आयोजन कहाँ होगा? तो जो सातवां हिंद महासागर सम्मेलन है तो इसका आयोजन ऑस्ट्रेलिया में होगा। तो डी ऑप्शन इसका सही जवाब है। तो ऑस्ट्रेलिया के पर्थ में 9 से 10 फरवरी को हिंद महासागर सम्मेलन के 7वें संस्करण का आयोजन किया जा रहा है। तो 9 और 10 तारीख को ये आयोजन किया जा रहा है। आयोजन जो है ये भारतीय विदेश मंत्रालय के इंडिया फाउंडेशन द्वारा वार्षिक तौर पर आयोजित किया जाता है। इस आयोजन का जो 7वां हिंद महासागर सम्मेलन है इसमें भारत का प्रतिनिधित्व विदेश मंत्री एस जयशंकर करेंगे। और जो 7वें हिंद महासागर सम्मेलन जो है इसका विषय है इस बार एक स्थिर और टिकाऊ हिंद महासागर की ओर।
और इस सम्मेलन की शुरुआत हुई थी, जो इसका आयोजन की शुरुआत हुई थी 2016 में सिंगापुर से इसकी शुरुआत हुई थी। क्वेश्चन नंबर 6 है, हाल ही में इसरो ने ड्रोन पायलटों के प्रशिक्षण और ड्रोन पोर्ट निर्माण के लिए किससे समझौता किया है? तो इसरो द्वारा तेलंगाना राज्य विमानन अकादमी, इसके साथ ड्रोन पायलटों के प्रशिक्षण और ड्रोन पोर्ट निर्माण के लिए समझौता किया है। क्वेश्चन नंबर 7 है, वाटर डाइजेस्ट विश्व जल पुरस्कार 2023-24 के तहत जल योद्धा पुरस्कार किसे मिला है? जो वाटर डाइजेस्ट विश्व जल पुरस्कार 2023-24 है तो इसके तहत जो जल योद्धा पुरस्कार है तो ये नोएडा प्राधिकरण को दिया गया है। तो नोएडा प्राधिकरण को जल योद्धा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो नई दिल्ली में एक समारोह के दौरान नोएडा प्राधिकरण ने दो श्रेणियों में वार्षिक water digest world water award 2023-24 जीता है। जो नोएडा प्राधिकरण है तो इसने best STP sewage treatment plant and water reuse category, तो इन दो श्रेणियों में ये पुरस्कार जीता है। क्वेश्चन नंबर 8 है, हाल ही में उड़ने वाले डायनासोर सियोपेट्रा इवांसे के जीवाश्म की खोज कहाँ हुई है? तो जो उड़ने वाले डायनासोर है सियोपेट्रा इवांसे, तो इसके जीवाश्म की खोज की गई है स्कॉटलैंड में। तो सी ऑप्शन इसका सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर 9 है, हाल ही में 2 दिवसीय वार्षिक दोष मोचे महोत्सव, तो इसका प्रारंभ कहाँ पर हुआ है? तो जो दोष मोचे महोत्सव है, 2 दिवसीय ये महोत्सव होता है, वार्षिक महोत्सव है दोष मोचे महोत्सव, तो इसका प्रारंभ हुआ है लद्दाख में। तो लद्दाख में आयोजित किया जाता है। तो बी ऑप्शन इसका सही जवाब है। जो दोष मोचे ये भारत के लद्दाख में मनाए जाने वाला एक बौद्ध त्योहार है और यह लेह, लिकिर और दिस्कित मठों में मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 10 है, वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? जो वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2024 है तो इसका आयोजन दुबई में किया जा रहा है, दुबई में किया जाएगा। तो बी ऑप्शन इसका सही जवाब है। डिटेल जान लेते हैं। तो वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2024 का आयोजन दुबई में 12 से 14 फरवरी के बीच आयोजित किया जाएगा और इस सम्मेलन में दुनिया भर के 25 से अधिक देशों के प्रमुख या प्रतिनिधि इसमें भाग लेंगे। इस वर्ष भारत, तुर्की और कतर, तो ये जो 3 देश है इन्हें गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया है और भारत की ओर से पीएम नरेंद्र मोदी इस सम्मेलन में भाग लेंगे।
जो वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2024 है, तो इस वर्ष की थीम रखी गई है भविष्य की सरकारों को आकार देना, शेपिंग फ्यूचर गवर्नमेंट्स। तो दोस्तों ये हो गए आज 10 फरवरी 2024 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर और ये सभी नोट्स आपको मिल जाएंगे हमारे वेबसाइट में, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा, या आप डायरेक्टली गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं jardhariclasses.com। तो इस वेबसाइट में डेली करंट अफेयर के सभी नोट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।